सोंबार की अश्टमी पढ़ जाए क्या पढ़ जाए सोंबार की जम के बोलो जरा अश्टमी या तो सोंबार की अश्टमी पढ़ जाए या हर महीने शिवरात्री आती है हर महीने आती है या तो सोंबार की अश्टमी पढ़ जाए या फिर सोंबार की शिवरात्री पढ़ करना कि कहीं से देशी गाय का दूद मिल जाए थोड़ा सा दूद देशी गाय का मिल जाए थोड़ा सा देशी गाय का थोड़ा सा दूद अगर प्राप तो हो जाए बेल पत्री के पत्ते से दूद कटोरी में लेकर मात्र बेल पत्री के पत्रे से एक एक बूंद अगर दूद आप एक बूंद अगर जादा ना मिला हो एक चम्मज भी अगर आपको दूद देशी गाय का मिल गया हो और सोंबर की अश्तमी पड़ जाए या सोंबर की जम के बोलो शिवरातरी पड़ जाए उसमें केवल अगर देशी गाय का दूद मिल जाए जर्सी गाय का नहीं हो देसी गाय का अगर दूद मेल जाए बेल पत्री के पत्ते से तुमारे घर के अंदर अगर शिवलिंग है या मंदिर में शिवलिंग है या तुमारे नजदीत में कोई शिवलिंग है उस पर बूंद बूंद अगर शिवलिंग पर दूद समर्पित कर र अशुक सुन्दरी वाली जगा पर अगर आप समर्पित कर देते हैं, फिर आप जिस भी चीज के लिए अप्लाई करें, मेरा देवधी देव महादेव, आपका हाथ पकड़ कर खीच कर आगे बढ़ा ही देव शभी शिवाय नमजो महादेव, कहीं लग जाए आपकी जिन्दगी में कि अब मेरा जीवन बहुत नरक सा निकल रहा है, बहुत कष्ट में निकल रहा है, ये बेल पत्री लेना, इस बेल पत्री के बीच वाले पत्ते पर पीला चंदन लगा लेना, कितना लगाना है, बीच व पर तकली बढ़ती जा रही है, आए दून रोग, बिमारी, पैसा घर में बच नहीं रहा, बहुत कष्ट में जीवन है, इसमें लगाओ पीला चंदन बेल पत्ती की बीच पत्ती की बीच पत्ती में, और बीच पत्ती पर जब चंदन लग जाए, लगने के बाद में ये दो ये बड़ी पत्ती से लेकर जो दो पत्तियां होती है, इनके बीच में जो जगाबस्ती है, इसमें मापारवती के चोसट योगनिया, मापारवती अपनी पूर्ण सिद्धी के साथ में, जितनी भी देवी के सुरूप में, वो माता चोसट योगनिया देवी के सुरूप में यहाँ पर विराजमान होती है दो पत्ती के नीचे से जो डंडी होती है नीचे तक यह पूरी डंडी में 33 कोटी देवी देटाउं बराजमान होती है इस पूरी डंडी की अंतर तो यह बीच वाली पत्ती है यह जो बीच वाली पत्ती का जो भाग होता है इस पत्ति के भाग में शहद का प्रियोग करकर यहां पीला चंदन लाल चंदन लालचंदन शहद का प्रियोग करकर इसी तरह से पकड़कर यह बेलपत्री की जो डंडी है वो अशुक सुंदरी पर जो आप समरफीद करें तो जहां से जल वहता है उस ओर पर इस पत्ति को उसको बोलते हुए देवधिद्यों महादेओं को धीरे धीरे जल की धार चड़ाना प्रारम करो जल की धार जब पून होने लगे उसमें थोड़ा जल बचे तब अशुक सुंदरी पर चो तुमने बेल पत्र चड़ाईए वहां उस जल धार को चड़ाई यह प्रयोग आपको केवल सोमबार की अश्टवी परने पर ही करना है कोँछ जल बचार करेंगे जम के वहलिया जरा की अश्टवी करने पर यह प्रयोग करें और जल चड़ाईए बाबा सिविंती करकर उसी बेल पत्र को वापिस उठाकर कहीं जलाश्य कर में या किसी पेड़ के नीचे विसर जन कर दें और एक लोता जल वहां भी चड़ा दें बस निवे दंकर करा जाईए मेरा बाबा तीन महा के अंदर हाथ जबू पकड़ेगा आपको प्रेजा सब्सक्राइब पाच जगहा पर बेलपत्र चड़ाना जरूरी होता है सावन के महीने में कहां पर पाच पहली बेलपत्र भगवान नंदिश्वर के उपर नंदी के उपर दूसरी बेलपत्र भगवान जहां गणेजी महराज गिराजमा ने उस जलहा पर तीसरी बेल पत्र जहां पर भगवान संकर का शीविलिंग लखा हुआ है उस जलाजहारी पर चोथी बेल पत्र जहां से पानी गिर रहा है औंद ". उस पात्र पर और 5 भी बेल पत्र शंकर भगवान के शिविलिंग के ऊपर चड़ाना जरूड़। बहुत तकलीफ है और नी हो रहा काम बहुत दिनों से लगे हो नहीं हो रहा हरा मुंग ले जाओ मुंग के दाने तो रहते हैं घर में केवल 31 मुंग के दाने लेकर जाईए 31 चावल के दाने लेकर जाईए और 31 ही बेलपत्र लेकर जाईए जिस दिन सोंबार की अश्टमी हो कौन से दिन सोंबार की अश्टमी हो उस दिन शंकर जी के मंदिर में जाओ पीन चीज़ लेकर जाओ मूं के दाने चावल बिल पट चावल जो 31 लेकर गए हो अपनी कामना करकर शंकर जी की देहली पर रख दो चोखट पर कहीं पर भी एकांत मैं उसको दिया मूंग के जोडाने लेकर गए हो 31 वो नंधी के पास में जो नंधी का पाउं उन्चा रहता है उस पाउं के पास रख दीजिये और जो 31 बल पत्र हो वो 31 बल पत्र अशुकशु सुंदरी वाली जो जगा आपको पहले बताया है कथा में अशुक सुंदरी जी का स्थान कि यह शिवलिंग यह जलाधारी जहां से पानी बहता है उसके बीच में मोटी सी लाइन होती है जो शंकर भगवान की छोटी लड़की अशुक सुंदरी का स्थान शिवजी के तेरा बच्चे में सबसे छोटी लड़की अशुक सुंदरी यहीं पर विराजमान होती है जहां से पानी नीचे गिरता है परतेक शिवलिंग के सामने एक मोटी सी लाइन होगी उस मोटी सी जो लाइन अशुक सुंदरी वहाँ पर जो 31 बेल पत्र लेकर गये हो अ आप निवेदन करकर देखो एक सुंबर की अश्टमी पर करकर देखना दूसरी सुंबर की अश्टमी आएगी अपने आप आपका काम हो गया होगा बाबा से निवेदन को करो क्यों भटक रहें